जय हिंद दोस्तों, गुड इवनिंग भाई, good evening. Audio video clear है बताएंगे? ऑडियो वीडियो क्लियर है ना? लीकू कहते हैं क्वालिटी ऑप्शन, भाई भूल गया लीकू यार फिर से आज। एक तो ऑलरेडी लेट हूँ एक्चुअली, मैच नहीं देख रहा था भाई, थोड़ा हॉस्पिटल गया था, ठीक है, जो पैर और हाथ में चोट लगी थी, एक बार पेन वापस से शुरू हो गया था, तो एक्सरे कराने और देखने की कितना रिकवर हुआ है और कितना नहीं, इस वजह से 20 मिनट क्लास लेट हो गई और क्वालिटी ऑप्शन का भी इस वजह से जो है वो <clears throat> late हो गया, ठीक है। तो कल करवा दूंगा, परेशान ना हो। आज आज के लिए जो है थोड़ा बहुत एडजस्ट कर लीजिए आप लोग, ठीक है। चलिए, तो आज का टॉपिक बहुत ही प्यारा टॉपिक है। देखो, आपको जो <clears throat> शीट टू मिलेगी इसकी, ठीक है, वो शीट टू जो है बहुत सारे क्वेश्चंस आप लोग खुद से ही बना लोगे, मुझे नहीं लगता है कि उसमें बहुत ज़्यादा जो है तैयारी करवाने की ज़रूरत पड़ेगी। आज हम बात करते हैं टाइप नंबर नाइन की, जिसमें हम पढ़ेंगे कंसेप्ट ऑफ रिलेटिव स्पीड। देखो, रिलेटिव स्पीड होता क्या है, रिलेटिव स्पीड में जो है हम क्वेश्चन लगाएंगे तो कैसे लगाएंगे, और यहाँ पर रिलेटिव स्पीड में क्या-क्या टाइप बनते हैं। रिलेटिव स्पीड का मतलब क्या होता है, जैसे मानो कि अगर हम बात करें कभी भी रिलेटिव वर्ड को तोड़िए अपने आप में, तो रिलेटिव का मतलब होता है दो। एक मिनट में आया मैं, रुकिए आप लोग, एक मिनट में आ गया मैं, ठीक है। तो रिलेटिव का मतलब होता है कि जब भी दो कोई <coughs> दो व्यक्ति जो है वो यात्रा करते हैं तो उनके आपस में स्पीड का रिलेशन क्या है। जैसे मानो कि रिलेटिव स्पीड में दो तरह की स्पीड आप पढ़ेंगे, ठीक है। अगर कोई भी दो व्यक्ति, जैसे मानो हमारा मुन्ना और मुन्नी दोनों के दोनों एक ही दिशा में चल रहे हो तो ठीक है, और या फिर दोनों अपोजिट दिशा में चल रहे हों, ठीक है, समझ रहे हैं मेरी बात को। पूरा का पूरा जो टाइम स्पीड डिस्टेंस का कंसेप्ट है आधे से ज़्यादा वो आपको रिलेटिव स्पीड के ऊपर है। तो रिलेटिव स्पीड अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है। और अगर टाइम स्पीड डिस्टेंस से टफ क्वेश्चन की बात करें जो जहाँ से बनते हैं, वो रिलेटिव स्पीड से ही बनते हैं। इसमें किस किस टाइप को आप कवर अप करते हैं, बड़े ध्यान से सुनिएगा। जैसे आपने चोर पुलिस कंसेप्ट सुना है कि चोरी होती है, चोर भागता है, पुलिस उसका पीछा करता है। अगर 10 बजे चोरी हुई है, पुलिस की गति 60 की है, चोर की गति 80 की है, तो कितने बजे इस तरीके से पकड़ा जाएगा, या मतलब पुलिस की स्पीड ज़्यादा है, चोर की कम है, तो कितने बजे पकड़ा जाएगा। एक ये वाला कंसेप्ट आप लोगों ने पढ़ा होगा। दूसरा कंसेप्ट जो आप लोगों ने पढ़ा होगा वो ये पढ़ा होगा कि बॉम्ब को फोड़ा जाता है, ठीक है, और एक यात्री बहुत दूर भागने की कोशिश करता है। अगर नॉर्मल स्पीड से भागेगा तो दो मिनट में पहुँच जाएगा, और बॉम्ब के फोड़ने की वजह से भागेगा तो वो एक मिनट में पहुंचेगा। इस तरह से बॉम्ब फूटने वाले क्वेश्चन। दूसरा टर्मिनल वाले क्वेश्चन आप लोगों ने देखे होंगे आपने मॉक टेस्ट में कहीं पर भी। तो ये जितने भी सवाल होते हैं, चलिए सबसे सिंपल से बताते हैं हम आपको ट्रेन का। ट्रेन में आपको ये बताया जाता है कि एक ट्रेन जयपुर से निकलती है, दूसरी ट्रेन पटना से निकलती है, एक की गति साठ की है, दूसरे की गति अस्सी की है। बीच में जो है अगर मान लो 140 किलोमीटर की दूरी है या 280 किलोमीटर की दूरी है तो कितने समय में वो लोग मिल जाएँगे। इस तरीके से हमारे सवाल को पूछा जाता है, ठीक है। तो अगर हम बात करें तो रिलेटिव स्पीड को हम ऐसे समझ सकते हैं कि रिलेटिव स्पीड बराबर ट्रेन, जहाँ पर भी दो अलग-अलग रिलेशन दिए गए होंगे, ठीक है। आगे चलकर यही रिलेटिव स्पीड कंसेप्ट जो है वो बोट और स्ट्रीम में बदल जाता है। बोट और स्ट्रीम में कैसे बदल जाता है, जैसे यहाँ पर ये वाला कंसेप्ट हो जाता है आपका डाउन स्ट्रीम और ये वाला कंसेप्ट हो जाता है अप स्ट्रीम, ठीक है। नाव की भी चाल उधर ही जिधर धारा की चाल है, तो total speed x plus Y हो जाता है, ठीक है। और यहाँ नाव की चाल इधर है, धारा की चाल उसके विपरीत में है, तो यहाँ पर स्पीड जो होता है वो x minus Y होता है। तो रिलेटिव स्पीड अपने आप में एक बहुत बड़ा टॉपिक है और इस टॉपिक से बहुत अलग-अलग कैटेगरी में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इस बात का ध्यान रखिए। तो रिलेटिव स्पीड में सबसे पहला टाइप हम पढ़ेंगे कि यदि दो वस्तुएँ एक ही दिशा में चल रही हो तो। आज की क्लास में मैं आपको क्वेश्चन से ज़्यादा कंसेप्ट के ऊपर फोकस कराऊँगा ताकि आप किसी भी तरह के सवाल को बना लो। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि आपका जो है ये ट्रेन हमारा ए है और दूसरा ट्रेन जो है वो हमारा बी है, ठीक है। दोनों के दोनों अगर एक ही दिशा में चलते हैं, ठीक, अगर इसकी स्पीड जो है वो 60 किलोमीटर प्रति घंटे की है और दूसरे वाले की स्पीड जो है वो 80 किलोमीटर प्रति घंटे की है, तो हम सिर्फ बोलेंगे कि इनकी रिलेटिव स्पीड कितनी होगी, इनका रिलेटिव स्पीड कितना होगा। आपसे सिर्फ इतना पूछा है कि इनका रिलेटिव स्पीड कितना होगा। तो हमेशा एक बात को ध्यान रखिएगा, हमेशा एक बात को ध्यान रखिएगा कि जब भी दो ट्रेन, दो वस्तुएँ एक ही दिशा में जा रही हों तो इनका रिलेटिव स्पीड इन दोनों का अंतर होता है, माइनस होता है। 80 में से 60 घटाएँगे तो 20 किलोमीटर प्रति घंटा होगा, 20 किलोमीटर प्रति घंटा होगा। आप ऐसे भी समझ सकते हैं जैसे आप देखेंगे कि दो गाड़ियाँ रोड पर आमने सामने से टकराती हैं तो बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। और दो गाड़ियाँ रोड पर जैसे एक गाड़ी चल रही है, दूसरी ने उसको पीछे से टक्कर मारा तो उसमें काफ़ी कम टक्कर महसूस होता है, काफ़ी कम नुकसान होता है। लेकिन अगर एक गाड़ी पचास से चल रही है, दूसरी चालीस से और आमने सामने से टक्कर मारे तो दोनों की दुर्दशा एकदम देखने लायक हो जाएगी, बहुत बुरी हालत हो जाएगी। लेकिन अगर वहीं एक पचास से चल रहा है, दूसरा उसको साठ से टक्कर मारता है तो उसको उतना आभास नहीं होता है। बस इतना पता चलता है हाँ ठीक है, पीछे से धक्का लगा है। तो क्यों लगा है? क्योंकि वो रिलेटिव स्पीड काफ़ी कम हो जाता है वहाँ पर, ठीक है? तो यही जब भी दो दो वस्तुएँ अगर एक ही दिशा में चल रही होंगी तो उनका रिलेटिव स्पीड क्या होगा? इन दोनों का अंतर होगा, डिफरेंस होगा। आप सीधा का सीधा उनका रिलेटिव स्पीड क्या लिख सकते हैं? अस्सी माइनस साठ बराबर बीस किलोमीटर प्रति घंटा। ये आपको ध्यान रखना है। हमेशा आपको ध्यान रखना है कि whenever two object travel in a same direction their relative speed is equal to the difference of their speed. ठीक है, यहाँ पर टाइम कांस्टेंट है नहीं, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है, बस अभी हम रिलेटिव स्पीड सीख रहे हैं और हमें बस उससे फर्क पड़ता है। नेक्स्ट बात की बात करते हैं हम यहाँ पर कि जब दो ऑब्जेक्ट अलग अलग दिशा में हो, जैसे ए आपको जा रहा है यहाँ पे 60 किलोमीटर प्रति घंटा से और बी जो है हमारा आ रहा है कितना किलोमीटर प्रति घंटा से, 80 किलोमीटर प्रति घंटा से। ठीक है, तो यहाँ पर जो इनका रिलेटिव स्पीड होगा, ये रिलेटिव स्पीड कितना होगा आपसे ये पूछा जाएगा। तो बोलेंगे सर रिलेटिव स्पीड का मतलब क्या होता है, इनके बीच में रिलेशन कैसा है। मैंने कहा ना जब दो लोग आमने सामने आते हैं तो इनका रिलेटिव स्पीड क्या हो जाएगा, इनका जोड़ हो जाएगा, यानी 60 जमा 80, यानी हमारा जो रिलेटिव स्पीड है वो 140 किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगा। कितना हो जाएगा, 140 किलोमीटर प्रति घंटा। ठीक है, तो आमने सामने से आएँगे तो ऐड होगा और एक ही दिशा में चलेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। क्लियर, कोई दिक्कत की बात यहाँ पे? बहुत अच्छी बात, सबका आंसर आ रहा है। तो एक छोटा सा क्वेश्चन हम आपको बोलते हैं, सिंपल सा क्वेश्चन आपसे पूछा गया है और क्वेश्चन में आपसे ये पूछा गया है कि यदि दो स्टेशन है हमारा, एक हमारा पटना स्टेशन है और दूसरा स्टेशन हमारा मान लीजिए दिल्ली है। पटना और दिल्ली के बीच में, पटना और दिल्ली के बीच में जो दूरी है वो कितने की है, हजार किलोमीटर की है। पटना और दिल्ली के बीच में जो दूरी है वो कितने की है, हजार किलोमीटर की है। पटना से जो ट्रेन निकलती है इसकी जो स्पीड है वो है थर्टी किलोमीटर प्रति घंटा। ठीक है, और जो दिल्ली से ट्रेन निकलती है उसकी स्पीड है सत्तर किलोमीटर प्रति घंटा। तो आपसे तीन चार तरह के सवाल पूछे जा सकते हैं। पहला क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाएगा कि बताओ जब वो मिले थे तो कितने टाइम बाद वो मिलेंगे, कितने टाइम के बाद वो लोग मिलेंगे, क्वेश्चन नंबर वन। दूसरा क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाएगा कि जब वो मिले होंगे तो ट्रेन ए ने कितना डिस्टेंस कवर किया होगा और ट्रेन बी ने कितना डिस्टेंस कवर किया होगा, आपसे ये क्वेश्चन बोलेगा। डिस्टेंस ट्रेवल बाई ए कितना था और फिर आपसे बोला जाएगा डिस्टेंस ट्रेवल बाई बी कितना था। ये तीन तरह के सवाल आपसे पूछे जाते हैं। पहला क्वेश्चन आपसे क्या पूछा जाता है कि वो कितने समय के बाद मिलेंगे। दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि जब वो मिलेंगे तो ए ने कितना दूरी तय किया होगा और बी ने कितना दूरी तय किया होगा। ये तीन सवाल हमारे सामने पूछे जाते हैं, ठीक है। तो हम ज़रा देखते हैं। सबसे पहली बात यहाँ पर कि जब ये दो आमने सामने से चल रहे हों तो कैसे बनाएंगे। तो सिंपल सी बात है, आप मेरे बात को हमेशा ध्यान रखिए, टाइम स्पीड डिस्टेंस का फॉर्मूला क्या होता है? टाइम स्पीड डिस्टेंस का फॉर्मूला क्या होता है? आप बोलते हैं सर टाइम बराबर ऑलवेज डिस्टेंस अपॉन क्या होता है? स्पीड। ये फॉर्मूला रहता है कि नहीं रहता है? आप मुझे बताइए कि टाइम बराबर डिस्टेंस अपॉन स्पीड होता है। कोई दिक्कत की बात यहाँ पे। तो यहाँ पर अगर मुझे टाइम बताना है तो टाइम बराबर क्या लिखेंगे? Distance upon speed. Distance कितना है तो बोलेंगे सर 1000 किलोमीटर है। कितना है? 1000 किलोमीटर है। और स्पीड की बात करें तो यहाँ पर स्पीड आप किसका लोगे? ए का लोगे, बी का लोगे या इनका रिलेटिव स्पीड लोगे? तो बोलोगे सर इनका हम रिलेटिव स्पीड लेंगे। क्या लेंगे? इनका हम रिलेटिव स्पीड लेंगे, यानी ये 30 से चल रहा है और ये 70 से चल रहा है, और जब वो आमने सामने आते हैं तो उनके स्पीड को हम क्या करते हैं? उनके स्पीड को हम जोड़ देते हैं, यानी स्पीड में यहाँ 70 प्लस 30 आ जाएगा। 70 और 30 कितना होगा? 100। हज़ार को 100 के साथ भाग करोगे तो कितने घंटे में वो लोग मिलेंगे? 10 घंटे में वो लोग मिल जाएंगे। कितने घंटे में मिलेंगे मेरे भाई? तो 10 घंटे में वो दोनों के दोनों मिल जाएंगे। टाइम बराबर कितना आएगा? टाइम बराबर 10 घंटा आएगा। इस बात को ध्यान रखना है, क्योंकि टाइम बराबर हो गया डिस्टेंस अपॉन स्पीड। डिस्टेंस हमारा हज़ार है तो हज़ार लिख दिया, और स्पीड में हम रिलेटिव लिखेंगे। अगर यही दोनों डिस्टेंस, अगर यही दोनों ट्रेन एक दिशा में जा रहे होते तो स्पीड का अंतर लेते हैं, आमने सामने आते हैं तो टाइम कितना होगा? 10 घंटा होगा। क्लियर? चलिए अब अगला क्वेश्चन आपसे क्या बोलेगा कि ए ने कितनी दूरी तय की है और बी ने कितनी दूरी तय की है। तो देखो ए कितना दूरी तय करेगा और बी कितना दूरी तय करेगा वो हमें यहाँ पर बड़े प्यार तरीके से देखना है, ठीक है। कैसे हम सवाल को बना पाएंगे? तो कभी भी आप लोगों को एक बात हमेशा ध्यान रखना है, एक प्यारा सा कंसेप्ट होता है जिसको हम बोलते हैं concept of constant time. Concept of constant time. और कंसेप्ट ऑफ कांस्टेंट टाइम का कंसेप्ट हमें क्या कहता है वो देखेंगे। कंसेप्ट ऑफ कांस्टेंट टाइम हमें क्या कहता है वो देखेंगे। जैसे मानिए कि दो लोग हैं, या तो वो एक ही दिशा में चल रहे हैं या वो विपरीत दिशा में चल रहे हैं। जैसे मानिए यहाँ पर दो लोग हैं, ए है और बी है, ठीक है। या तो वो दोनों के दोनों एक ही दिशा में चल रहे हैं, ऐसा हो सकता है, या दोनों जो हैं वो विपरीत दिशा में चल रहे हैं और एक ही समय के बाद इनका मिलन समारोह होता है, ठीक है। जैसे मानो दो घंटे के बाद जो है, दो घंटे के बाद यहाँ पर ये दोनों के दोनों घर में अपने दस बजे चले हैं। कितने बजे? दस बजे चले हैं, और बारह बजे ये दोनों मिल जाते हैं। यानी ए को ये दूरी तय करने में दो घंटा लगा और बी को ये दूरी तय करने में दो घंटा लगा, ठीक है। ऐसा हो सकता है कि दस बजे चले थे, बारह बजे मिल जाए। अब जब ये मिले होंगे ना, तो ए की जो रफ्तार है वो कितने की है? सत्तर किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार है, और बी की जो रफ्तार है वो कितने की है? नब्बे किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार है।
तो हमारा कंसेप्ट ऑफ कांस्टेंट टाइम क्या कहता है? हमारा कंसेप्ट ऑफ कांस्टेंट टाइम ये कहता है कि जैसे कि आपको पता है, ठीक है, स्पीड बराबर क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। जो चीज़ कांस्टेंट होती है उसको वन मान लेते हैं, यानी इससे हमारा रिलेशन आ गया कि जो रेशियो हमारा डिस्टेंस का होगा वही रेशियो स्पीड का होगा, या फिर हम उल्टा कह सकते हैं कि जो रेशियो हमारे स्पीड का होगा वही रेशियो डिस्टेंस का होगा। देखिए, जब भी आपका टाइम कांस्टेंट रहे, जब भी आपका टाइम कांस्टेंट रहे तो जो आपके स्पीड का अनुपात होगा वही अनुपात आपके डिस्टेंस का होगा। आप ऐसे समझ सकते हैं कि जो व्यक्ति जितना ज़्यादा तेज भागेगा वो उतना ज़्यादा दूरी तय करेगा। जैसे मानो आप हो, आपकी गति 50 की है, आपके छोटे भाई की गति 20 की है और आपकी बहन की गति 30 की है, ठीक है। आपका छोटा भाई 20 किलोमीटर प्रति घंटा भागता है, ठीक, आपकी जो बहन है वो 30 किलोमीटर प्रति घंटा भागती हैं और आप जो है वो 50 किलोमीटर प्रति घंटा भागते हैं। तो अगर मैं एक कांस्टेंट टाइम दे दूं, मैं बोल दूं कि एक घंटे में आप लोग कितना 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 भागे होगे, तो आपका छोटा भाई एक घंटे में 20 किलोमीटर भागा होगा, आपकी सिस्टर 30 किलोमीटर भागी होंगी और आप 50 किलोमीटर भागे होंगे। आपका स्पीड कितना था, तो बोलेंगे सर छोटे भाई का स्पीड 20 था, बहन का 50 था, मेरा 50 था, ठीक है, बहन का 30 मेरा 50। और आप लोगों ने दूरी एक घंटे में कितना तय किया, तो 20 30 50। तो क्या जो रेशियो आप लोगों की स्पीड का था वही रेशियो आपके डिस्टेंस का आया कि नहीं आया, बताओ, आया ना? तो यही बात होती है कि जब एक फिक्स समय दे दिया जाता है तो जिस रेशियो में आपका स्पीड होता है उसी रेशियो में आपका डिस्टेंस भी होता है, जिस रेशियो में आपका स्पीड होता है उसी रेशियो में आपका डिस्टेंस भी होता है। इस बात का आपको ध्यान रखना है, ठीक। तो यहाँ पर जैसे अगर इनका मान लीजिए, अगर मैं बोल दूं ए और बी के बीच की दूरी जो है 320 किलोमीटर है, ए और बी के बीच की दूरी 320 किलोमीटर है, तो आप बोलेंगे सर इनका स्पीड का रेशियो कितना है, तो सेवन रेशियो नाइन है। अगर इनके स्पीड का रेशियो सेवन रेशियो नाइन है, इनके स्पीड का रेशियो, तो इनके डिस्टेंस का रेशियो कितना होगा, तो वो भी सेवन रेशियो नाइन होगा। यानी यहाँ से लेकर यहाँ तक सात यूनिट डिस्टेंस है और यहाँ से लेकर यहाँ तक नौ यूनिट डिस्टेंस है। टोटल डिस्टेंस सात जमा नौ सोलह यूनिट, यानी ये जो 320 किलोमीटर है ये कितने यूनिट का मान है, सोलह यूनिट का। एक यूनिट का मान आ जाएगा 20 किलोमीटर, तो सात यूनिट का मान 140 और 9 यूनिट का मान 180। आप इस तरीके से निकालेंगे। आप सिंपल क्या बोलेंगे, आप बोलेंगे कि देख भाई डिस्टेंस का रेशियो निकालना है ना ए का और बी का, तो सीधी सी बात है, देखो डिस्टेंस ऐसे निकलेगा। डिस्टेंस का रेशियो निकालने के लिए स्पीड का रेशियो देखो, तो बोलोगे सर स्पीड का रेशियो सात बटे नौ है। कितना है, सात बटे नौ है। नौ और सात सोलह, सोलह का मान सवाल में कितना दे रखा है, सोलह का मान तीन सौ बीस दे रखा है। एक का मान बीस आएगा तो सात का मान एक सौ चालीस किलोमीटर और नौ का मान एक सौ अस्सी किलोमीटर। ये इनकी द्वारा तय की गई क्या थी, ये इनके द्वारा तय की गई दूरी थी।
ठीक है? तो जैसे हमारा ये वाला क्वेश्चन है, इस वाले क्वेश्चन में बोला है कि जब वो मिल जाते हैं, जब वो मिल जाते हैं तो बताओ ए और बी के द्वारा तय किया गया डिस्टेंस कितना होगा। तो आप डिस्टेंस के लिए क्या बोलेंगे? बोलेंगे डिस्टेंस का अगर हमें निकालना है तो ए अपॉन बी बराबर ए का जो स्पीड है और बी का जो स्पीड है, ए का स्पीड कितना है? तो बोलेंगे सर ए का स्पीड तीस है, बी का स्पीड कितना है? तो बी का स्पीड सत्तर है। इनके स्पीड का रेशियो क्या है? तीन अनुपात सात है। इनके स्पीड का रेशियो क्या है? तीन अनुपात सात। तो डिस्टेंस का भी रेशियो कितना होगा? तीन अनुपात सात। क्या ये तीन और सात मिलकर टोटल डिस्टेंस बनाएगा? अगर ए भागता है तीन यूनिट और बी भागता है सात यूनिट, तो तीन और सात यानी दस यूनिट ही तो हजार किलोमीटर के बराबर होंगे। तो अगर ये दस यूनिट हजार किलोमीटर के बराबर होगा तो एक यूनिट सौ किलोमीटर के बराबर, तो तीन यूनिट तीन सौ किलोमीटर के बराबर और सात यूनिट सात सौ किलोमीटर के बराबर। ये बात क्लियर है बहुत ही शानदार तरीके से। कैसे समझा हमने? हमने देखा कि देखो हजार किलोमीटर की दूरी है, स्पीड का अनुपात तीन अनुपात सात है, तो डिस्टेंस का भी अनुपात तीन अनुपात सात होगा, यानी ये तीन यूनिट भागेगा ये सात यूनिट, टोटल दस का मान हजार, तीन का मान तीन सौ, सात का मान सात सौ। सुभाष कहते हैं सर ये बैच बैंकिंग एग्जाम के लिए सफिशिएंट है क्या? बिल्कुल सफिशिएंट है सुभाष, ठीक है, कंप्लीट बैंकिंग आपका इससे कवर अप हो रहा है, परेशान होने की कोई बात नहीं है। तो दो तीन सवाल ऐसे हैं जो मैं आपको देता हूँ, ठीक है, और आप लोग मुझे उसका आंसर बताएंगे। ये सवाल की पीपीटी नहीं है, ये सवाल मैं रैंडमली आप लोग को दे रहा हूँ, कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन मैं आप लोग को प्रैक्टिस करवा रहा हूँ, क्योंकि ठीक है बिल्कुल कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस मैं आप लोगों को करवा रहा हूँ ताकि आप लोगों को काफ़ी फ़ायदा हो। तो चलिए सवाल को देखते हैं हम लोग, ठीक है। हाँ बिल्कुल आप लोग के फ़ायदे के लिए कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन करवा रहे हैं। जैसे सवाल में क्या बोला गया है, दो स्टेशन है, ठीक है, distance between A and B, A है और बी है। सवाल में यहाँ पर देखिए जो बातें बता रहा हूँ ध्यान से सुनिएगा, ए है और बी है, दोनों के बीच में दूरी कितनी है? तो बोलेंगे सर दोनों के बीच में दूरी 550 किलोमीटर की है, ठीक है। दोनों एक दूसरे की तरफ चलना शुरू करते हैं, ए जो है बी की तरफ चलना शुरू करता है और बी जो है वो ए की तरफ चलना शुरू कर देता है। कितने कितने की रफ्तार से? 60 और 50 से। कितने की रफ्तार से? ए जो है वो 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलता है और बी जो है वो 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलता है। तो बोला गया है बताओ कितने समय के बाद वो लोग मिलेंगे, और ऑप्शन है आपका चार घंटा, पाँच घंटा, छः घंटा। देखो चार घंटा, पाँच घंटा, छः घंटा और साढ़े छः घंटा, ये आपसे सवाल में बोला गया है। ऑप्शन नंबर ए है, बी है, सी है, डी है। आपके प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। सिंपल सा क्वेश्चन है कि दो <clears throat> point है, पॉइंट ए और बी, एक व्यक्ति यहाँ से 60 की रफ्तार से चलता है, दूसरा यहाँ से 50 की रफ्तार से चलता है, दोनों के बीच की दूरी साढ़े पाँच सौ किलोमीटर है। तो बताओ कितने समय के बाद वो लोग मिल लेंगे, कितने समय के बाद मिलेंगे?
ठीक है, बहुत अच्छे, सभी कह रहे हैं सर पाँच पाँच पाँच। कैसे निकाला आपने? तो बोलेंगे सर टाइम बराबर क्या होता है, टाइम बराबर डिस्टेंस अपॉन स्पीड होता है। डिस्टेंस कितना है तो 550 किलोमीटर, और स्पीड कैसे लेंगे तो स्पीड रिलेटिव में जब आमने सामने आते हैं तो उनको क्या कर देते हैं, जोड़ देते हैं। तो 60 और 50 कितना आ जाएगा, 110। 110 इसको कितनी बार में काटेगा, 5 बार में, तो हमारा आंसर कितना होगा, 5 घंटे जो होगा वो हमारा आंसर होगा। बिल्कुल, एक एग्जाम में पूछा गया एक क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सेम तरीके से आपसे बोला गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी देखिए, ए और बी के बीच की दूरी कितनी है, 120 किलोमीटर है। सवाल देखेंगे, ए और बी के बीच की दूरी जो है वो हमारी है 120 किलोमीटर। उसके बाद हमसे सवाल में बोला है, ठीक है, कि अगर वो एक दूसरे की तरफ मिलते हैं, ठीक है, चलिए इसी सवाल में थोड़ा इंप्रोवाइजेशन कर देता हूं मैं। 120 किलोमीटर की दूरी है, ठीक, ए की जो रफ्तार है वो है आपको 40 की रफ्तार, या आप ऐसे कह सकते हैं 4 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार है, ठीक है, और बी की जो रफ्तार है वो कितनी है, 8 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार है, ठीक है, 4 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार है, बी की जो रफ्तार है वो 8 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार है। तो ए के द्वारा कितना दूरी तय किया जाएगा और बी के द्वारा कितना दूरी तय किया जाएगा बताइए। कुछ समय के बाद ये दोनों मिल जाते हैं, जब ये लोग मिलेंगे तो ए ने कितनी दूरी तय की होगी और बी ने कितनी दूरी तय की होगी, हमारा एग्जामिनर हमसे ये पूछेगा। ए बी के तरफ चलता है 4 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, बी ए की तरफ चलता है 8 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, ठीक है। कुछ समय के बाद दोनों मिल जाते हैं, जब ये लोग मिले होंगे तो ए ने कितनी दूरी तय की होगी और बी ने कितनी दूरी तय की होगी, ये हमसे सवाल में पूछा गया है। तो आप सिंपल सा बात बताओ, जब भी ये लोग मिलेंगे तो इन ये जो <clears throat> distance travel करेंगे, ये जो डिस्टेंस ट्रैवल करेंगे ये किस रेशियो में करेंगे? तो आप बोलेंगे सर ये जो भी दूरी तय करेंगे ये अपने स्पीड के रेशियो में तय करेंगे। ए का स्पीड 4 है और बी का स्पीड 8 है, स्पीड का रेशियो कितना है 1/2, तो डिस्टेंस का भी रेशियो कितना हो जाएगा 1/2। ये 3 यूनिट का मान कितना है, 3 यूनिट का मान 120 किलोमीटर है। तो अगर 3 यूनिट का मान आप ऐसे कह सकते हो कि ये जो 3 यूनिट है ये कितने के बराबर है, 120 के बराबर, एक यूनिट 40 के बराबर, तो एक का मान आ जाएगा 40 और 2 यूनिट 80 के बराबर, तो इसका मान हो जाएगा 80 किलोमीटर। यानी ए ने 40 किलोमीटर की दूरी तय की होगी और बी ने 80 किलोमीटर की दूरी तय की होगी। क्लियर है? चलिए, बहुत अच्छे मोहित रोहिला, मोहम्मद दाऊद, रुचि रानी, बहुत अच्छे, शानदार। फिर से एक और सवाल आपके पेपर में पूछा गया था, ठीक। अब दूसरा सवाल आपके पेपर में पूछा गया था, ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है, यहाँ से चोर भागता है और उल्टे दिशा से पुलिस भागती है, ठीक है। दोनों के बीच में जो दूरी है वो कितने की है, तो 500 किलोमीटर की दूरी है हमारी। चोर की जो रफ्तार है वो आप कह सकते हैं कि चोर की रफ्तार 5 किलोमीटर प्रति घंटा है, ठीक है। और जो पुलिस की रफ्तार है वो आप कह सकते हैं पुलिस की रफ्तार है और ये डिस्टेंस को आप 500 की जगह 600 कर लीजिए। और जो पुलिस की रफ्तार है वो कितनी है? तो 10 किलोमीटर प्रति घंटा है। ठीक है? 10 किलोमीटर प्रति घंटा है। सबसे पहला सवाल ये होगा कि चोर और पुलिस का जो मिलन है वो कितने आ, कितने टाइम पर होगा? देखो अब सवाल में इसमें क्या बोला गया था? ये आपसे बोला गया था कि अगर जो है दोनों के दोनों 10 बजे भागना शुरू करते हैं एकदम सुबह के 10 बजे ये चोर यहाँ से 10 बजे भागता है पुलिस यहाँ से 10 बजे भागता है दोनों के बीच की दूरी 600 किलोमीटर है। हाईवे के एक एंड से ये है हाईवे के दूसरे साइड से ये है और यहाँ पर दोनों के बीच की दूरी जो है वो छह किलोमीटर है। चोर पाँच के रफ्तार से, पुलिस दस के रफ्तार से। अगर दस बजे चोरी हुई थी और दस बजे भागना शुरू किया था तो कितने बजे ये लोग मिलेंगे? ऑप्शन आपका होगा दस बज के चालीस मिनट, दस बज के पचास मिनट, ग्यारह बजे या नन ऑफ़ these. पहला क्वेश्चन, ठीक है? दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि जब ये लोग मिले होंगे तो डिस्टेंस ट्रेवल बाई थीफ यानी चोर के द्वारा तय की गई दूरी कितना होगा? तीसरा क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, पुलिस के द्वारा तय की गई दूरी कितना होगा? आप मुझे ये बताओ, ठीक है? ये बताइए। तो देखिए एकदम सिंपल सा क्वेश्चन है, आपसे खुद देखिए यहाँ पर, ठीक है, सिंपल सा क्वेश्चन है। जब भी हमें टाइम निकालना होगा तो टाइम बराबर क्या होता है, डिस्टेंस, डिस्टेंस कितना है 600 किलोमीटर, और अपॉन क्या लेंगे तो अपॉन लेंगे स्पीड। स्पीड का मतलब कितना हो गया 5 और 10, कितना हो गया 5 जमा 10 15। 15 को जब आप इससे काटेंगे तो आपके लगेंगे 40 घंटे। कितना लगेगा मेरे भाई, 40 घंटे लगेगा, 40 घंटे लगेगा। और मानो कि अगर ये 10 बज के संडे है, अगर ये संडे को जो है, संडे को जो है, एक काम करो स्पीड को बढ़ा दो, स्पीड को जो है ना थोड़ा संडे वनडे का चक्कर ना रख के स्पीड को आप ऐसा कर दो कि ये 50 है और ये 100 है, अब सही है। स्पीड को 50 और 100 कर दो। अब बताओ स्पीड को 50 और 100 करने पे कितना लगेगा। देखो स्पीड को 50 कर दो और 100 किलोमीटर प्रति घंटा कर दो, तो बोलोगे सर टाइम बराबर क्या हो जाएगा, टाइम बराबर डिस्टेंस 600 किलोमीटर और बट्टे में स्पीड 50 और 100 कितना हो जाएगा, 150 हो जाएगा। तो 150 इसको काटेगा 4 घंटे में। कितने बजे काटेगा, 4 घंटे में, यानी 4 घंटे के बाद दोनों के दोनों मिल जाएंगे। चोरी हुई थी 10 बजे और 10 बजे में 4 घंटे जोड़ दीजिए, तो यानी आप कह सकते हैं कि सर जो समय जब वो मिले होंगे वो कितना बज रहा होगा, 10 बजे में 4 घंटे जोड़ दो, यानी वो लोग 2 पीएम में, 2 बजे दोपहर में दोनों के दोनों क्या थे, मिल गए थे। 2 बजे दोपहर में क्या थे, दोनों के दोनों मिल गए थे। पहली बात क्लियर हो गया। दूसरी बात आपसे बोलेगा कि उन्होंने दूरी कितनी तय की होगी, तो आप बोलेंगे सर जो दूरी तय की है वो कैसे तय की है, तो वो देखो डिस्टेंस का वही रेशियो होता है जो स्पीड का रेशियो होता है। स्पीड का रेशियो कितना है तो एक अनुपात दो है, पचास और सौ का रेशियो कितना है तो वन बाई टू, तो डिस्टेंस का भी रेशियो वन बाई टू। ये जो 3 यूनिट है, इस 3 यूनिट का मान सवाल में कितना है 600 किलोमीटर, तो एक यूनिट का मान कितना हो जाएगा 200, यानी ए ने जो दूरी तय की है वो 200 तय की है और बी ने जो दूरी तय की है वो कितनी तय की है 400 किलोमीटर।
ठीक है, तो चोर ने जो दूरी तय की वो 200 किलोमीटर की और पुलिस ने जो दूरी तय की है वो 400 किलोमीटर की। ठीक, चलिए अगला सवाल देखिए। अगला सवाल आपसे क्या बोला गया है। अगला सवाल थोड़ा सा डिफरेंट है और थोड़ा सा हटके है। अब अगला सवाल मैं आपको बताता हूँ। चलो क्वेश्चन में आपसे सिंपल बोला जाता है, ठीक, कि हमारा जो है <clears throat> person ए है और ये हमारा पर्सन बी है। ठीक है, इसको आप ऐसा भी कह सकते हो चोर पुलिस कंसेप्ट, आप ऐसा भी कह सकते हो चोर पुलिस कंसेप्ट। और चोर पुलिस कंसेप्ट क्या होता है, तो चोर पुलिस कंसेप्ट भी जो है वो रिलेटिव स्पीड पर काम करता है, रिलेटिव स्पीड पर ही ये बेस होता है। जैसे मानो यहाँ पर ये हमारा कहाँ है, ये हमारा पुलिस स्टेशन है और ये भाई साहब यहाँ पर चोर हैं। ठीक है, यहाँ पर ये चोर हैं, चोरी हो चुकी है, चोर और पुलिस दोनों के दोनों हाईवे पर भागना शुरू कर दिए हैं। एक ये लंबी हाईवे है, पुलिस यहाँ से भागती है, चोर यहाँ से भागता है और कुछ समय के बाद दोनों का जाकर क्या हो जाता है, मिलन हो जाता है। समझ रहे हो, समझ रहे हो कि नहीं? जैसे मान लो दो घंटे के बाद मिल जाएगा, तीन घंटे के बाद मिल जाएगा, चार घंटे के बाद, कोई पता नहीं है कितने घंटे के बाद, बस मिल जाएँगे। बोला गया है कि अगर चोर की जो स्पीड है वो 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार है और पुलिस की जो रफ्तार है वो है 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार। ठीक है, कितने की रफ्तार है, 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार है। इनके बीच में जो दूरी है वो दिया गया है आपको, ठीक है, वो 70 किलोमीटर दिया गया है। समझना मेरी बात को, वो 70 किलोमीटर दिया गया है। सवाल में आपसे क्या बोला है, सवाल में आपसे बोला है कि एक बड़ी सी हाईवे है, ठीक है, चोर और पुलिस के बीच में दूरी जो है वो 70 किलोमीटर की है। यहाँ पर चोरी होती है और उसका जो थाना है वो 70 किलोमीटर दूर है। रिपोर्ट मिलता है तो चोर वहाँ से भागना शुरू करता है और पुलिस अपने थाने से भागना शुरू करती है। अगर चोर 40 की स्पीड से भागता है, पुलिस 50 की स्पीड से भागती है। तो यहाँ पर भी सेम तरीके से तीन सवाल आपसे पूछे जाएँगे। पहला क्वेश्चन, कितने समय के बाद चोर पकड़ा जाएगा, कितने घंटे के बाद, एक घंटे, दो घंटे, तीन घंटे, चार घंटे, कितना। दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि पुलिस ने जो दूरी तय की वो कितनी तय की, और तीसरा सवाल, चोर ने जो दूरी तय की वो कितनी तय की, सेम तरीके से। पीछे वाले सीरीज में आप क्या देख रहे थे, पीछे वाले में ये देख रहे थे कि जब दो ऑब्जेक्ट आमने सामने ट्रैवल कर रहे होंगे तो टाइम पूछेगा, डिस्टेंस पूछेगा। इस वाले में आपने देखा था कि जब दो ऑब्जेक्ट एक ही डायरेक्शन में भाग रहे होंगे तो हमसे क्या पूछेगा, टाइम पूछेगा और उनका डिस्टेंस पूछेगा। ठीक, तो ऐसे केस में हम इनका डिस्टेंस और टाइम कैसे निकालेंगे, क्लियर है, कैसे निकालेंगे? तो सेम तरीके से हम क्या बोलेंगे कि देखो मेरे भाई, हमेशा इस बात को ध्यान रखना, टाइम बराबर क्या होता है, तो टाइम बराबर होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड।
डिस्टेंस अपॉन स्पीड, इन दो लोगों के बीच का दूरी का पता होना जरूरी है। और डिस्टेंस कौन सा लेंगे, इस पूरे ट्रैक का डिस्टेंस कभी नहीं लेते हैं, वो दो ऑब्जेक्ट के बीच की दूरी क्या है वो लेते हैं। जैसे पीछे वाले क्वेश्चन भी आप देख रहे होंगे तो ये दो लोगों के बीच की दूरी कितनी थी वो ले रहे थे, इसके अलावा कितनी दूरी होती है हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो स्टार मार्क बनाकर अपने कॉपी में नोट कर लीजिए कि चोर पुलिस के कंसेप्ट में जो हम डिस्टेंस लेते हैं वो चोर और पुलिस के बीच की दूरी को लेते हैं, इसके अलावा और कोई डिस्टेंस को नहीं लेते हैं। तो डिस्टेंस कितना है, तो बोलेंगे सर डिस्टेंस है हमारा 70 किलोमीटर का। अब मुझे दूसरा कंसेप्ट बताइए आप, दूसरा कंसेप्ट खुद सोचिए कि जब दो लोग एक ही दिशा में भाग रहे होंगे तो उनके स्पीड को हम प्लस करते हैं कि माइनस करते हैं, बताइए। जब एक ही दिशा में भाग रहे होंगे तो उनके स्पीड को आप माइनस करेंगे, यानी 50 में से 40 गया तो कितना आएगा, 10 आएगा। तो इनका स्पीड हो गया 10 का, डिस्टेंस है 70। कितने टाइम के बाद पकड़ा जाएगा बेचारा हमारा चोर, तो बोलोगे सर 7 घंटे के बाद ये पकड़ा गया। कितने घंटे के बाद पकड़ा गया, 7 घंटे के बाद ये पकड़ा गया। सीधी सी बात। चलो दूसरा आपने क्या पढ़ा कि भाई जब 7 घंटे के बाद चोर पकड़ा गया, यानी 7 घंटे पुलिस भी भागी है, 7 घंटे चोर भी भागी है, तो समय यहाँ पर क्या है, समय हमारा कांस्टेंट है, जितना समय चोर ने लिया है उतना ही समय पुलिस ने लिया है, ठीक है। और 7 घंटे में जो है पुलिस चोर को पकड़ लेती है। तो यहाँ पर हमारा क्या लगेगा, तो कंसेप्ट ऑफ कांस्टेंट टाइम लगेगा। और कंसेप्ट ऑफ कांस्टेंट टाइम क्या कहता है कि जिस रेशियो में हमारी स्पीड होती है उसी रेशियो में हमारा डिस्टेंस होता है। मेरी बात को आप समझे या नहीं समझे? तो बोलेंगे हाँ सर। तो जरा यहाँ पर गौर से देखिए तो इनके स्पीड का अनुपात कितना है, तो बोलेंगे सर स्पीड का रेशियो 50 और 40 का है, पुलिस का स्पीड 50 का, चोर का स्पीड 40 का, तो ये जो डिस्टेंस भागे होंगे ये कितना भागे होंगे, फाइव रेशियो फोर भागे होंगे, ठीक। अब यहाँ पर किसका मान दिया गया है, तो आप गौर करो तो पुलिस यहाँ से लेकर यहाँ तक भागी है, मतलब ये कितना यूनिट है, तो 5 यूनिट की दूरी है। और चोर यहाँ से लेकर यहाँ तक भागा है, तो ये कितना यूनिट की दूरी है, 4 यूनिट की दूरी है। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक 5 यूनिट, यहाँ से लेकर यहाँ तक 4 यूनिट, तो ये जो बीच वाला गैप हो गया ये कितना हो गया, ये 1 यूनिट हो गया कि नहीं। आप ऐसे भी कह सकते हो कि पुलिस चोर से 70 किलोमीटर ज्यादा भागी है, क्यों, क्योंकि ये दूरी 70 किलोमीटर की है। बोल सकते हैं कि नहीं कि पुलिस 5 यूनिट भागती है, चोर 4 यूनिट भागता है, तो पुलिस 1 यूनिट ज्यादा भागती है, पुलिस यहाँ पर 1 यूनिट ज्यादा भागती है। और यही 1 यूनिट का मान सवाल में कितना दिया गया है my dear, यही 1 यूनिट का मान इनका अंतर है और वो दिया गया है 70 किलोमीटर। तो यही 1 यूनिट का मान अगर 70 किलोमीटर है तो 5 का मान कितना होगा, तो 350 किलोमीटर, और 4 का मान कितना होगा, तो 280 किलोमीटर। क्लियर है? फिर से समझा देते हैं आपको, तीन चीजें पूछी जाएंगी। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा टाइम। टाइम कैसे निकालोगे, तो टाइम बराबर डिस्टेंस अपॉन रिलेटिव स्पीड 7 घंटे। दूसरा क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाएगा चोर और पुलिस के द्वारा तय की गई दूरी बताइए।
तो आप बोलेंगे, सर, पुलिस जो है वो पाँच यूनिट दूरी भागी है, इनका स्पीड का अनुपात क्या है? तो पाँच अनुपात चार। यानी पुलिस यहाँ पर पाँच यूनिट भागेगी, चोर यहाँ पर चार यूनिट भागेगा। पुलिस एक यूनिट ज़्यादा भाग रही है क्योंकि शुरू में चोर इतना का लीड बनाकर बैठा हुआ है, यानी एक का मान सत्तर तो पाँच का मान साढ़े तीन सौ, चार का मान दो सौ अस्सी। अब यहाँ पर एक और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन कभी कभी पूछ लिया जाता है जिसमें बच्चा कंफ्यूज हो जाता है कि ये जो पूरा ट्रैक है, ये जो हाईवे है, और जहाँ पर चोर ने पुलिस का पीछा किया और पुलिस ने चोर का पीछा किया, पुलिस ने चोर का पीछा किया, तो ये ट्रैक की लंबाई कितनी होगी, इसकी लंबाई कितनी होगी? तो ये जो लंबाई है ये कितना यूनिट है बताओ? ये पाँच यूनिट का मान है, यानी इसकी लंबाई कितनी हो जाएगी? साढ़े तीन सौ किलोमीटर। ये जो लंबाई है, इस लंबाई का मान कितना है? तो पाँच यूनिट है। पाँच यूनिट का मान कितना हो गया? साढ़े तीन सौ किलोमीटर, तो बोलोगे साढ़े तीन सौ। पूछेगा चोर कितना भागा? दो सौ अस्सी। पुलिस कितनी भागी? साढ़े तीन सौ। और ट्रैक की लंबाई कितने की थी? तो साढ़े तीन सौ किलोमीटर की। कल के दिन ये भी पूछ सकता है कि उस ट्रैक को कितना किलोमीटर लंबा होना पड़ेगा कि चोर आसानी से पुलिस से पकड़ा जाए, तो साढ़े तीन सौ किलोमीटर लंबा होना पड़ेगा। ठीक है, एक और क्वेश्चन आप लोगों को देते हैं ताकि आप लोगों को और क्लैरिटी मिले, समझिएगा मेरी बात को। यहाँ पर चोर है और यहाँ पर जो है देखिए ये हमारी पुलिस है और यहाँ पर हमारा चोर है। इन दोनों के बीच की जो दूरी है my dear वो है साठ किलोमीटर की। ठीक है, कितने की दूरी है? साठ किलोमीटर की दूरी है। और यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो पुलिस की रफ्तार पंद्रह की है और चोर की रफ्तार पाँच की है। ठीक, तो सबसे पहले पूछा जाएगा कि कितने टाइम के बाद वो पकड़ा जाएगा। दूसरा क्वेश्चन पुलिस के द्वारा तय की गई दूरी, तीसरा क्वेश्चन चोर के द्वारा तय की गई दूरी, चौथा क्वेश्चन ट्रैक की दूरी कितनी होगी। ये हमारे चार सवाल फेवरेट पूछे जा सकते हैं आपके परीक्षा में। ठीक है, समझ में आ गया बात? तो कैसे बोलेंगे? बोलेंगे सर यहाँ पर जो टाइम होगा, हमेशा टाइम बराबर क्या होता है? टाइम बराबर इन दोनों के बीच के डिस्टेंस, दोनों के बीच की डिस्टेंस कितनी है? साठ। और स्पीड, स्पीड कैसे लेंगे? पंद्रह में से पाँच को घटा देंगे, ये किलोमीटर प्रति घंटा है, ठीक है, और ये किलोमीटर प्रति घंटा है, तो बोलेंगे पंद्रह में से पाँच घटा दीजिए सर दस हो जाएगा। काटेंगे तो कितने घंटे के बाद मिल जाएंगे? तो बोलोगे सर छह घंटे के बाद जो है ये लोग क्या हो जाएंगे? मिल जाएंगे। छह घंटे के बाद दोनों क्या हो जाएंगे? मिल जाएंगे। पॉइंट नंबर वन क्लियर हुआ। पॉइंट नंबर टू बोलेगा कि पुलिस और चोर के द्वारा तय की गई दूरी, तो सीधा रेशियो लगाओ, स्पीड का अनुपात कितने का है? तो बोलोगे सर पंद्रह बटे पांच का है। कितने का है? पंद्रह बटे पांच का है। पंद्रह बटे पांच कितना होता है? तो बोलोगे सर तीन अनुपात एक होता है। यानी पुलिस का अगर स्पीड तीन है तो चोर का स्पीड कितना है? एक है। अगर स्पीड का रेशियो तीन अनुपात एक तो डिस्टेंस का रेशियो कितना हो जाएगा? डिस्टेंस का भी रेशियो तीन अनुपात एक हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? तो बोलोगे हाँ सर तीन अनुपात एक हो जाएगा। यहाँ पर इनका अंतर लेना होता है। जैसे पीछे वाले क्वेश्चंस में जहां पर दोनों आमने सामने दिशा में आ रहे थे, वहाँ पर उन दोनों को जोड़ना होता था और चार की वैल्यू साठ आती थी। यहाँ पर इन दोनों का अंतर लेना होगा। क्यों? पुलिस तीन यूनिट भागा, चोर एक यूनिट भागा, यानी ये जो है ये दो यूनिट का गैप है। तो दो यूनिट का मान यहाँ पे my dear साठ किलोमीटर दिया गया है। तो खुद बताओ, दो का मान साठ तो एक का मान तीस तो तीन का मान कितना हो जाएगा? नब्बे किलोमीटर। और एक का मान कितना हो जाएगा? तीस किलोमीटर। तभी तो चोर तीस किलोमीटर भागा और साठ किलोमीटर की दूरी थी तो पुलिस को नब्बे किलोमीटर की दूरी तय करनी थी। क्लियर हो गया? तो पुलिस की दूरी कितनी है? तो पुलिस 90 किलोमीटर भागी। चोर कितना भागी? तो चोर 30 किलोमीटर भागा। और ट्रैक की बात करते हैं तो जो आंसर पुलिस का होता है वही आंसर क्या होता है? ट्रैक का होता है। यहाँ से यहाँ 60 है और यहाँ से यहाँ 30 है तो पूरे ट्रैक की जो दूरी आएगी वो कितनी आएगी? 90 किलोमीटर। यानी जितना यात्रा पुलिस तय करेगी उतना ही किलोमीटर जो होगा वो ट्रैक की लंबाई होगी। बताओ, क्लियर है? क्लियर है? एक बार बताओ जल्दी से। क्या सारी बातें जितनी हमने बताई आपको, सारी बातें आपको समझ में आई? बहुत जरूरी है चोर पुलिस के कंसेप्ट को जानना। अगर आप चोर पुलिस के कंसेप्ट को नहीं जानेंगे तो आपका बहुत सारा क्वेश्चन गड़बड़ हो सकता है। ठीक है, सारे के सारे कंसेप्ट जो हैं वो रिलेटिव स्पीड पर ही आधारित होते हैं। ठीक, चलिए अब सवाल को देखते हैं। कुछ क्वेश्चन आप लोगों को दे देते हैं। अब एक क्वेश्चन आपका रिलेटिव स्पीड का इस टाइप का भी आता है। सिंपल सा क्वेश्चन है, देखिए आपसे क्या बोला गया है कि दो स्थान है ए और बी। सवाल को देखिएगा, दो स्थान है हमारे, स्थान ए है और स्थान बी है। इनके बीच की दूरी कितनी है? तो इनके बीच की दूरी 120 किलोमीटर है। कितने की दूरी है? तो इनके बीच की दूरी 120 किलोमीटर है। अगर वो एक दूसरे की तरफ मूव करते हैं, if they move toward each other, यदि ये एक दूसरे की तरफ चले, ठीक है, एक दूसरे की तरफ, तो वो दो घंटे में मिल जाएँगे। और यदि वो सेम दिशा में चले तो छह छह घंटे में मिलेंगे। मेरी बात को समझिएगा, सवाल में क्या बोला है? सवाल में बोला है कि अगर वो आमने सामने चलते हैं तो वो दो घंटे में मिल जाएँगे, ठीक है। और यदि वो जो है यहाँ पर एक ही दिशा में चलते हैं, ठीक है, दो पॉइंट हैं ए और बी, ठीक, यहाँ पर एक पर्सन को बिठा दो, यहाँ पर एक पर्सन को बिठा दो, यदि आमने सामने चलेंगे तो दो घंटे में मिल जाएँगे, और यदि दोनों के दोनों एक ही दिशा से चलेंगे, यही बोला है ना, if they move in same direction they meet in six hour, distance between A and B is इतना, ठीक है, if they move to, हाँ ठीक है। अब यदि ये <clears throat> एक ही दिशा में चलेंगे तो एक ही दिशा में कैसे चलेंगे, देखिएगा सवाल को। जैसे देखो सवाल में आपसे क्या बोला गया है, दो घंटे छह घंटे में आपको सवाल को एक्सप्लेन करता हूं, और 120 किलोमीटर। आपसे सवाल में ऐसे बोला गया, फोटो वहां ना बना के ऐसे बनाता हूँ।
ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है, ठीक है? ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है। अब यहाँ पर दो पॉइंट हैं हमारे, चलो किसी पे एग्जांपल ले लेते हैं, ठीक है? दिव्या है और दिव्या की प्यारी सी सहेली है, वो सहेली जिनके साथ वो सब कुछ शेयर किया करती थी, ठीक है? बचपन में अपने मेमोरीज, अपने नोट्स, अपने सब कुछ, ठीक है? और एक वक्त आया कि आज के टाइम पे उस सहेली से वो बात भी नहीं करती हैं। क्यों? क्योंकि बचपन में बिना बताए उनका चॉकलेट जो है इनकी सहेली ने खा लिया था, ठीक है? बिल्कुल ऐसी कोई बात नहीं है। बात यहाँ पर यह है कि अब कर रहे हैं भैया एसएससी की तैयारी और जब तक सिलेक्शन नहीं होगा तब तक सहेली को बताएँगे नहीं कि क्या पढ़ रहे हैं, कितना पढ़ रहे हैं। कहानी यहाँ पर यह है। तो दो यहाँ पर पॉइंट हैं और दोनों पॉइंट के बीच की दूरी मैं आपको बताऊँ तो दोनों पॉइंट की दूरी 120 किलोमीटर है। दोनों पॉइंट की दूरी 120 किलोमीटर है। जब यहाँ पर एक पर्सन और दूसरा पर्सन यहाँ से चलता है तो इनको समय लगता है दो घंटा। ठीक, अब दूसरा बोला गया है कि यही दोनों पॉइंट हैं ए और बी, यही दोनों पॉइंट है ए और बी, ठीक है। अब एक पर्सन यहाँ से चलता है और दूसरा पर्सन यहाँ से चलता है, तो इस हिसाब से अच्छा दोनों के बीच की दूरी कितनी है, 120 किलोमीटर है, ठीक है। तो ये लोग मिलते हैं कितने घंटे में, छह घंटे में। आपसे सवाल में ये बोला गया है कि जो ए का स्पीड है वो बताओ कितना होगा, स्पीड ऑफ ए कितना होगा सवाल में, ठीक है, और स्पीड ऑफ बी कितना होगा। हमारे ये दो प्यारे प्यारे प्रश्न पूछे गए हैं, हमें बताना है। ये हमारा प्यारा सा क्वेश्चन है कि यदि दो लोग एक ही दिशा में चलें, यदि दो लोग एक ही दिशा में चले तो छह घंटे में मिलेंगे, आमने सामने चले तो दो घंटे में मिलेंगे, उनके बीच की दूरी 120 किलोमीटर है। तो हमसे यहाँ पूछा गया स्पीड कितना होगा। ऑप्शन नंबर ए जो है वो है ए की स्पीड 20, दूसरे की स्पीड 40। ऑप्शन नंबर बी जो है वो हमारा है ए की स्पीड 35 और दूसरे की 45, ठीक है। ऑप्शन नंबर जो सी है वो हमारा है 10 किलोमीटर और 30 किलोमीटर प्रति घंटा, और ऑप्शन नंबर जो डी है वो हमारा है, ठीक है, तीस कॉमा चालीस, तीस कॉमा चालीस किलोमीटर प्रति घंटा, ये हमारा स्पीड है, दिया गया है। आंसर बताइए, चलिए आंसर बताइए। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है, कि जब वो आमने सामने चलते हैं तो दो घंटे में मिलते हैं और जब वो एक ही दिशा में चलते हैं तो छह घंटे में मिलते हैं। दोनों के बीच की दूरी अगर 120 किलोमीटर है तो ए का और बी का जो रफ्तार है वो कितना होगा, ठीक है। देखो बहुत शानदार, कीप it up भाई, सभी के आंसर्स आ रहे हैं, ठीक। चलो सिंपल सा क्वेश्चन मैं आपको बताता हूं। यहाँ पर, यहाँ पर आप पहले क्या करो, किसी को अगर कुछ भी नहीं आता ना तो हर केस के लिए एक प्यारा सा आपको फॉर्मूला बताया है, आप फॉर्मूला लगाइए। इस वाले केस के लिए आप क्या बोलेंगे, बोलेंगे सर टाइम बराबर क्या होता है, या आप बोलेंगे सर स्पीड बराबर होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। स्पीड बराबर क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम।
आप मुझे खुद बताओ कि जब दो लोग आमने सामने आते हैं, जब दो लोग एक ही दिशा में आते हैं, ठीक है, आमने सामने ट्रैवल करते हैं, तो उनके स्पीड को आप क्या करते हैं, जोड़ते हैं कि घटाते हैं? तो आप बोलेंगे सर उनके स्पीड को हम जोड़ते हैं, यानी यहाँ पर जो आप स्पीड लेंगे वो किसकी वैल्यू आएगी, speed of A plus speed of B, बोलो, ठीक है, क्योंकि दोनों आमने सामने आ रहे हैं तो ए का स्पीड और बी का स्पीड जुटेगा। डिस्टेंस के जगह पर कितना लेंगे, तो डिस्टेंस कितना है हमारा, तो बोलेंगे सर 120 लेंगे। टाइम कितना लेंगे, कितने टाइम में वो लोग मिल रहे हैं, तो दो में, तो काटेंगे इसको तो आ जाएगा दोनों के स्पीड का सम कितना है, तो 60 है, यानी speed of A plus speed of B कितना आ गया, तो 60 आ गया। अब आ जाइए दूसरे वाले केस में। दूसरे वाले केस में अगर हम बात करें तो सेम तरीके से स्पीड बराबर क्या होता है, तो बोलेंगे सर डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है। क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है। स्पीड की बात करें यहाँ पर जनाब, तो स्पीड जो है ये सब एक ही दिशा में जब जाएँगे तो स्पीड क्या करोगे आप, प्लस करोगे या माइनस करोगे? खुद सोचो, जब वो एक ही दिशा में जा रहे हैं तो रिलेटिव स्पीड क्या होता है, माइनस होता है। ए की स्पीड ज्यादा होगी, बी की स्पीड कम होगी, और डिस्टेंस कितनी है तो 120 किलोमीटर है, तो 120 रखेंगे। समय कितना है, तो समय हमारा 6, तो क्या रखेंगे, 6 से भाग करेंगे तो आ जाएगा 20, ठीक है। अब यहाँ पर दो इक्वेशन मिल गए, S A plus S B बराबर 60, S A minus S B बराबर 20। आप दोनों को सॉल्व करेंगे तो आपकी वैल्यू आएगी कि नहीं आएगी, बताओ आप बोलो जल्दी से। S A plus S B की वैल्यू कितनी है, तो S A plus S B की वैल्यू 60 है, और S A minus S B की वैल्यू कितनी है, तो S A minus S B की वैल्यू 20 है। अगर आपको वैल्यू निकालनी है तो दोनों को ऐड करो तो ए प्लस ए कितना हो जाएगा, टू ऑफ ए बराबर बी से हमारा बी खत्म, 60 20 80, यानी स्पीड ऑफ ए कितना आ जाएगा, तो स्पीड ऑफ ए 40 आ जाएगा। अगर ए की स्पीड 40 है तो बी की कितनी होगी, 20 होगी, तो ए की स्पीड 40 और बी की स्पीड कितनी हो जाएगी, बी हो जाएगी। सवाल में हमसे पूछा है कि उनकी स्पीड क्या है, तो 20 और 40 कहाँ दिख रहा है, ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा है, तो ऑप्शन नंबर ए को क्या करेंगे, टिक करेंगे। बीस कॉमा चालीस बिल्कुल ठीक है, जहाँ पर बी की स्पीड 20 होगी और ए की स्पीड कितनी होगी, 40 होगी। ठीक, कोई समस्या की बात यहाँ पे, ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, आपसे बी का स्पीड पूछा गया है और फिर आपसे ए का स्पीड पूछा गया है कि इनका स्पीड कितना होगा। पहले बी का पूछा गया है तो बी का 20 आएगा, फिर ए का पूछा गया है तो ए का 40 आएगा। ललन कुमार कहते हैं बहुत मजा आ रहा है। चलिए फिर से एक और सवाल देते हैं आप लोगों को, ठीक है, समझेंगे मेरी बात को। और ये क्वेश्चन इस बार के सीजीएल का पूछा हुआ क्वेश्चन है। सवाल में आपसे बोला है कि एक बंदा यहाँ से चला, दूसरा यहाँ से चला, दूरी कितने की है, तो दूरी जो है उनके बीच 100 किलोमीटर की है, 100 किलोमीटर की दूरी है। तो इस हिसाब से वो लोग मिल जाते हैं कितने घंटे में, 3 घंटे में।
अब अगर यहाँ पर एक पर्सन जो है दोनों आमने सामने यहाँ से यहाँ भागते हैं, ठीक है, और अगर इनके बीच की दूरी जो है वो 80 किलोमीटर है, इनके बीच की दूरी कितनी की है, 80 किलोमीटर की है, तो ये लोग जो हैं कितने देर में मिलते हैं? तो आप बोलोगे सर ये लोग जो हैं मान लीजिए आठ घंटे में मिलते हैं। कितने घंटे में मिलते हैं? आठ घंटे में मिलते हैं। तो आपसे बोला गया है यहाँ पर ए का और बी का स्पीड बताने को कि ए और बी का स्पीड कितना होगा, स्पीड ऑफ ए कितना होगा और स्पीड ऑफ बी कितना होगा, बता दीजिए जल्दी से। ए का और बी का स्पीड कितना होगा? किंग ऑफ मिर्जापुर मुन्ना भैया, किंग ऑफ मैथ्सपुर आदित्य सर, क्या बात है, क्या बात है, ऐसे शायरों की सख्त जरूरत है हमें। <laughs> सिंपल सा क्वेश्चन, ठीक, बताओ जब एक ही दिशा में चलते हैं तो स्पीड क्या होगी? आंसर सब निकालने में लगे हुए हैं, ठीक है, इसका वैल्यू बताइए। तो क्या बोलेंगे आप यहाँ पर? यहाँ पर आप बोलेंगे कि सर जब एक ही दिशा देखो आमने सामने आते हैं तो दोनों के स्पीड का जोड़ बराबर होगा, स्पीड बराबर क्या होता है? स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम, यानी कितना हो जाएगा सौ बटे तीन। दे दिया ना सवाल थोड़ा सा कैलकुलेटिव हमने आपको, फंस गए कि नहीं फंस गए आप? ठीक है, तो स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम यानी सौ बटे तीन, ठीक है, डिस्टेंस बराबर टाइम। अब यहाँ पर देखो दूसरे वाले केस में जो इनका स्पीड आएगा वो क्या आएगा, माइनस आएगा, ए माइनस बी, और यहाँ कितना है डिस्टेंस, तो अस्सी बटे आठ हो जाएगा, यानी डिस्टेंस अपॉन टाइम यानी अस्सी बटे आठ हो जाएगा। हो जाएगा, कोई दिक्कत की बात यहाँ पे, कोई परेशानी की बात। चलिए अगर हम दोनों को जोड़ते हैं तो बी से हमारा बी खत्म हो जाएगा, ए और ए कितना आएगा, ट्वाइस ऑफ ए, ठीक है, और ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी बताओ, तो ए की वैल्यू आ जाएगी सर सौ बटे तीन जमा अस्सी बटे आठ। अस्सी बटे आठ को आप लिख सकते हो कि नहीं, दस घंटे, तो लिख लो यहाँ पे दस घंटे, कोई दिक्कत की बात। यहाँ पर है आपका तीस और सौ, तो बोलोगे sir twice of speed of A बराबर तीस और सौ एक सौ तीस, एक सौ तीस बटे कितना तीन हो जाएगा, दो से काटोगे तो पैंसठ बार में, तो जो ए की रफ्तार आएगी वो कितनी आएगी, ए की रफ्तार पैंसठ बटे तीन आ जाएगी। ए की रफ्तार कितनी आएगी, पैंसठ बटे तीन, ठीक है। अब ए की रफ्तार पैंसठ बटे तीन है तो बी की कितनी होनी चाहिए, सौ बटे तीन में से पैंसठ बटे तीन घटाओगे तो बी की रफ्तार कितनी आ जाएगी, तो पैंतीस बटे तीन आ जाएगी। पैंतीस बटे तीन जो होगा वो क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। हाँ, गलती नहीं करना है, इस बात को ध्यान रखिए, गलती बहुत आप लोग कर देते हैं। सिंपल सा क्वेश्चन है, स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो कितना आ गया सौ बटे तीन। दूसरे वाले में स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम, यहाँ पर दोनों का स्पीड प्लस में होगा, यहाँ पर दोनों का स्पीड माइनस में होगा, फिर दोनों को जोड़ेंगे तो बी से बी खत्म, टू ऑफ एस ए बराबर हमारा आ गया इतना, ए की स्पीड आ गई और बी की स्पीड आ गई। क्लियर है बताइए, कोई परेशानी किसी को, कोई कष्ट किसी को? It's easy question. ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल आपके सामने है। ठीक, अब अगला सवाल देखा जाए। ये कुछ अच्छे क्वेश्चंस थे, मैंने कहा इसी से शुरुआत करते हैं, ज्यादा फायदा होगा। ठीक है, चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। आपको नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कि दो डिस्टेंस है, दो ट्रेन एक ही समय पर दो अलग-अलग स्टेशन से शुरुआत करते हैं। दो ट्रेन एक ही समय पर दो अलग-अलग स्टेशन से शुरुआत करते हैं। एक ट्रेन जो है वो ए से बी की तरफ चलता है, दूसरा बी से ए की तरफ चलता है। ठीक है, बोला गया है पहले वाले की रफ्तार जो है वो है हमारी 20 किलोमीटर प्रति घंटे की। इसकी रफ्तार की बात करें तो 20 किलोमीटर प्रति घंटा है। ठीक है, और दूसरे वाले की जो रफ्तार है वो है 25 किलोमीटर प्रति घंटा। देखते हैं सबसे पहले उत्तर कौन करेगा। ठीक है, उसके बाद बोला गया है कि जब वो मिले होंगे, जब वो मिले होंगे तो एक ट्रेन दूसरे से 80 किलोमीटर की ज्यादा दूरी तय किया होगा, तो बताओ इनके बीच में दूरी कितनी है। ठीक है, सवाल में बोला है कि when they meet, when they meet, ठीक है, जब वे मिले होंगे, when they meet then one train, then one train had travelled, ठीक है, then one train had travelled, then one train have travelled 80 kilometre more than other, find the distance, find the distance किसके बीच, बिटवीन देम, उनके बीच की दूरी कितनी होगी। सवाल में आपसे ये बोला है कि जब वो मिलते हैं, बहुत शानदार भाई, बहुत शानदार, ठीक है, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था, सिंपल सा क्वेश्चन है हमारा। ए 20 के दूरी, अ, 20 के, अ, इससे भागता है, बी 25 के दूरी से भागता है। जब वो मिले होंगे तो जाहिर सी बात है भाई, जब वो मिलेंगे तो कंसेप्ट ऑफ क्या लगाएँगे, कंसेप्ट ऑफ कांस्टेंट टाइम लगाएँगे, कांस्टेंट टाइम लगाएँगे। तो आप उस केस में क्या बोलेंगे, बोलेंगे सर डिस्टेंस का जो रेशियो है वो बराबर होगा किसके, डिस्टेंस का जो रेशियो है वो बराबर होगा उनके स्पीड के रेशियो के। स्पीड का रेशियो कितना है, तो 20 और 25 का है, 20 और 25 का अनुपात कितना होता है, चार अनुपात पांच। यानी अगर स्पीड का रेशियो चार अनुपात पांच है तो डिस्टेंस का भी रेशियो तो चार अनुपात पांच ही हो जाएगा। खुद ही बताओ कि अगर स्पीड का रेशियो यहाँ पर काट के देखो ना, ये किस रेशियो में है, तो बोलोगे सर चार अनुपात पांच, ये किसका स्पीड है, ये स्पीड का रेशियो है, तो डिस्टेंस का भी रेशियो चार अनुपात पांच ही हो जाएगा।
और जब ये मिले होंगे तो एक व्यक्ति दूसरे से 80 किलोमीटर ज़्यादा है। अब खुद सोचो, एक व्यक्ति पाँच भागा है, दूसरा चार भागा है, यानी ये कितना ज़्यादा है? तो बोलोगे सर ये एक यूनिट ज़्यादा है। कितना ज़्यादा है? एक यूनिट ज़्यादा है। और यही एक यूनिट का मान सवाल में कितना दे रखा है? तो यही एक यूनिट का मान सवाल में 80 किलोमीटर दे रखा है कि जब वो मिले होंगे तो एक व्यक्ति दूसरे से 80 किलोमीटर ज़्यादा तय किया होगा। यानी पहला वाला व्यक्ति कितना, तो एक का मान अगर 80 है तो चार का मान कितना हो जाएगा? 320 हो जाएगा। और पाँच का मान कितना हो जाएगा? 400 हो जाएगा। यानी ये जो बंदा है ये 320 किलोमीटर भागा, ये कितना भागा? 400 भागा। अगर टोटल डिस्टेंस पूछेगा तो टोटल मतलब एक का मान 80 तो टोटल कितना हो जाएगा? 9। 9 का मान कितना हो जाएगा? नौ अठे बहत्तर यानी 720 किलोमीटर। टोटल पूछेगा तो 720 ए का पूछेगा, 320 बी का पूछेगा, 400। आस्था सक्सेना आपका 80 किलोमीटर क्या आ रहा है बताइए? 80 किलोमीटर तो है ही नहीं सवाल में, 80 किलोमीटर तो दिया गया है, वो तो 80 किलोमीटर सवाल में दिया गया है। ठीक है, सवाल में आपसे बोला हुआ है कि जब वो मिलते हैं तो दूसरा उससे 80 किलोमीटर ज्यादा की दूरी तय करता है। ठीक, सिंपल क्वेश्चन था। अब जैसे मानो सेम क्वेश्चन मैं आपको ऐसे दे दूँ कि दो लोग हैं, ठीक है, एक यहाँ से भागता है और दूसरा यहाँ से भागता है। जब वो मिलते हैं तो उनके बीच का डिस्टेंस का जो अंतर है, D A minus D B का जो अंतर है, वो मान लो 100 किलोमीटर का है। जहां पर ए की जो रफ्तार है, ठीक है, ए की रफ्तार आपको 80 किलोमीटर प्रति घंटा है और बी की रफ्तार आपको 60 किलोमीटर प्रति घंटा है। तो बताओ यहाँ पर पहला बात ए ने कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया है, दूसरा बात बी ने कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया है, और दूसरा बात डिस्टेंस ए और बी के बीच में कितना है, ये हमसे पूछेगा। तीन बातें हमसे पूछेगा, बता नहीं सकते हैं। बताइए, एक 80 से भागता है, दूसरा 60 से भागता है, जब मिले होते हैं तो जो है उनके बीच की एक व्यक्ति 100 किलोमीटर ज्यादा तय किया हुआ होता है। ठीक है, चलो तो यहाँ पर हम सीधी सी बात को बात करें यहाँ पर, तो इनके स्पीड का रेशियो क्या है? तो बोलोगे सर स्पीड का रेशियो देखो यहाँ पर, स्पीड का रेशियो सिंपल सी बात है, स्पीड का रेशियो क्या होगा? तो बोलोगे सर स्पीड का रेशियो आप काटो 20 से चार अनुपात तीन, स्पीड का रेशियो चार अनुपात तीन, तो डिस्टेंस का भी तो रेशियो चार अनुपात तीन होगा, उन्होंने डिस्टेंस भी तो इसी रेशियो में तय किया होगा। ठीक, उनके बीच अंतर कितने का है? तो बोलोगे सर 100 किलोमीटर का। यही इनका अंतर कितने का है? तो 100 किलोमीटर का है। ठीक है, तो ये बंदा कितना भागा है? ये बंदा 400 किलोमीटर भागा है, और ये कितना भागा है? 300 किलोमीटर। आप ऐसे भी लिख सकते हो, ये आपके ऊपर है कि सर स्पीड का रेशियो चार अनुपात तीन, तो डिस्टेंस का रेशियो चार अनुपात तीन होगा। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर हमारा टाइम कांस्टेंट है। एक बंदा 100 किलोमीटर ज्यादा भागा, ये चार यूनिट भागा तो चार का मान 400, तीन का मान 300। तो बोलेगा ए कितना भागा? तो ए भागा चार यूनिट यानी 400, बी कितना भागा तो तीन यूनिट यानी 300, और ए और बी के बीच की दूरी ये चार यूनिट ये तीन यूनिट, टोटल कितना यूनिट? सात यूनिट। ए और बी का बोलेगा तो चार और तीन सात, तो सात का मान कितना बताएंगे? 700 बताएंगे। हमेशा इस बात को ध्यान रखेंगे।
ठीक है, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। इसका उल्टा भी आपसे पूछ सकता है। इसका उल्टा कैसे पूछ सकता है वो भी देखिए। आपसे बोलेगा ये हमारा ए है और ये हमारा बी है, दोनों के दोनों जो है एक ही दिशा में भागते हैं। ए की रफ्तार है 40 किलोमीटर प्रति घंटा की, ठीक है, और बी की रफ्तार है हमारी 30 किलोमीटर प्रति घंटा की। बोलता है, ठीक है, बोलता है हमारा कि जब ये लोग मिले होंगे, यहाँ पर ये ए है और ये बी है, जब ये लोग मिले होंगे किस पॉइंट पर, सी पर मिले होंगे, तो इनके बीच की जो डिस्टेंस है, इन्होंने जो दूरी तय की है, मतलब यहाँ पर यूँ समझ लो ये एक्स है, ठीक है, ये जो एक्स है ना, ठीक है, जब ये मिले होंगे, ये एक्स का तो मान यहाँ दे ही देगा, तो फायदा क्या है फिर। इसका सवाल कुछ किस तरीके से बनाया जाए, चलो इसको ऐसे देख लो आप, ठीक है, ये तो आसान हो जाएगा फिर, ये तो मैंने करवा ही दिया है आप लोगों को, तो इसमें कुछ ज़्यादा है नहीं, ये सिंपल सा क्वेश्चन हो जाएगा, आसान हो जाएगा, ठीक है, ये आसान हो जाएगा, ये करवा दिया है। चलो नेक्स्ट टाइप पर आ जाओ, एक और नेक्स्ट टाइप पर बनता है। हाँ अंशुल वर्मा, आपके कमेंट मेरे पास पहुंच रहे हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब आपको कौन सा क्वेश्चन कराएं हम? हम्म, अब ये सवाल देखिए, आपको एक और क्वेश्चन दिया गया है। बोला गया है दो प्लेसेस एक सौ बासठ किलोमीटर की दूरी पर हैं। आपको बोला गया है कि ये दो प्लेसेस हैं, एक P है और एक Q है, इनके बीच की दूरी जो है वो एक सौ बासठ किलोमीटर है। मेरी बात को समझिएगा, इनके बीच की दूरी कितनी है, एक सौ बासठ किलोमीटर है। दो ट्रेन स्टार्ट करता है, एक P से Q की तरफ, दूसरा Q से P की तरफ, एक ही समय पे, और ये लोग मिलते हैं कितने में, ये लोग जो है वो आपको छः घंटे के बाद मिल जाते हैं, छः घंटे के बाद मिल जाते हैं। अगर एक ट्रेन की स्पीड दूसरे से आठ किलोमीटर ज़्यादा है तो दोनों का हमें क्या बताना है, दोनों का स्पीड बताना है। यानी आपको बोला गया है कि स्पीड ऑफ P और माइनस स्पीड ऑफ Q जो है वो कितना है, आठ किलोमीटर पर आवर है, ठीक है। दोनों के स्पीड का जो अंतर है वो आठ किलोमीटर पर आवर है, तो P का स्पीड कितना होगा ये बोला गया है, और Q का स्पीड कितना होगा ये बोला गया है, बता दीजिए, ठीक है। दोनों के स्पीड का अंतर जो है ये हो चुका है, ये नहीं हुआ है, ठीक है, ये नहीं हुआ है मेरे भाई। बताइए फिर आप लोगों को मैं थोड़ा और क्वेश्चन देता हूँ।
बताओ। हर्ष कहते हैं सर आज के लिए बहुत है। अरे ऐसे कैसे बहुत है यार, ऐसे कैसे बहुत है ये बताओ। अब देखो यहाँ पर ये वाली जो ट्रेन है इधर से चली है, दूसरी वाली ट्रेन इधर से चली है, तो सिंपल सा क्वेश्चन है यार, खुद बताओ, ठीक है। जब ये ट्रेन यहाँ से चली, दूसरी वाली यहाँ से चली, तो जो स्पीड होगा वो कितना होगा? स्पीड बराबर होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। कितना होता है? तो डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है। जब ये आमने सामने चले हैं तो इनका स्पीड आप क्या लेंगे, प्लस में लेंगे कि माइनस में लेंगे? तो बोलेंगे सर इनका स्पीड हम लेंगे प्लस में। तो speed of P plus speed of Q बराबर डिस्टेंस कितना है इनके बीच में, तो एक सौ बासठ है, तो एक सौ बासठ, और बट्टे में कितना है, तो बट्टे में हमारा है छः यहाँ पर, ठीक है। स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन कितना हो जाएगा, टाइम हो जाएगा। तो यहाँ पर आप छः से काटेंगे, छः दूनी बारह, ठीक, और छः सते बयालीस, यानी इन दोनों का जो सम आएगा वो कितना आएगा, सत्ताईस आएगा। और बोला गया है कि इनके स्पीड का अंतर कितना है, आठ है, तो speed of P minus speed of Q कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। तो यहाँ पर अब आपको अगर P का मान बताना होगा तो P का मान बताने के लिए दोनों को जोड़ के आधा कर दो। सत्ताईस और आठ कितना होता है, पैंतीस, पैंतीस का आधा कितना हो जाएगा, साढ़े सत्रह। और अगर आपको Q का मान बताना है तो दोनों को घटा के आधा कर दो, सत्ताईस में से आठ घटा दो, उन्नीस, उन्नीस का आधा कितना हो जाएगा, साढ़े आठ। आप सॉल्व कर लो, ठीक है। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, साढ़े सत्रह और साढ़े आठ। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन बड़ा अच्छा क्वेश्चन आता है। अब थोड़े अच्छे अच्छे क्वेश्चन मैं आपको देता हूँ, ठीक है। चोर पुलिस के कंसेप्ट में ही थोड़े से प्यारे प्यारे क्वेश्चन आपको दिए जाते हैं। और वो क्वेश्चन क्या है देखिए, क्वेश्चन में आपको बोला गया है कि एक ट्रेन 25 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलती है और वो दिल्ली को 9 बजे छोड़ती है। दूसरी ट्रेन जो है, देखिए सवाल को पढ़िएगा, एक ट्रेन 25 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलती है और वो दिल्ली 9 बजे छोड़ती है। दूसरी ट्रेन 35 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलती है और वो 2 बजे छोड़ती है उसी दिशा में। तो बताओ दिल्ली से कितने मिलीटर, कितने किलोमीटर दूर जाने के बाद वो दोनों मिल जाएँगे। सवाल को देखो, सवाल कैसे है, बोला गया है ये आपका है दिल्ली स्टेशन, ठीक है, ये आपका है दिल्ली का स्टेशन। और दिल्ली के स्टेशन में क्या होता है कि पहली ट्रेन जो है वो कितने बजे सुबह में छोड़ती है, यहाँ पे 9 बजे छोड़ती है, ठीक है। कितने के रफ्तार से छोड़ती है, तो 25 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से छोड़ती है। दूसरी ट्रेन जो है वो कितने बजे छोड़ती है, 2 बजे निकलती है दिल्ली से, और वो कितने की रफ्तार से निकलती है, तो बोलोगे सर ये 35 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से निकलती है। जाहिर सी बात है ये एक लंबा दूरी है, लंबा सफर है, ये एक लंबा दूरी है, लंबा सफर है। सवाल को समझिएगा, आपके सामने लिख रहा हूं। एक ट्रेन यहां से 9 बजे चली, दूसरी ट्रेन 2 बजे चली, पहली वाली 25 के रफ्तार से चली, दूसरी वाली 35 के रफ्तार से चली। सवाल में आपसे ये पूछा जाएगा, सवाल में आपसे क्या पूछा जाएगा वो देखो, सवाल में बोला जाएगा आपसे कि how many kilometre from Delhi, Delhi से कितने किलोमीटर दूर, दिल्ली से कितने किलोमीटर दूर जाके दोनों के दोनों जो हैं वो मिल जाएंगे।
आपसे ये बोला गया है। ठीक है, बहुत सिंपल कि दिल्ली से कितने किलोमीटर दूर जाकर दोनों मिल जाएँगे। हाँ सर, ठीक है। अब देखो यहाँ पर सिंपल सा क्वेश्चन है कि भाई ये 9 बजे चलेगी और 25 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, ये 2 बजे चलेगी 35 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन आए ना तो हमेशा इस बात को ध्यान रखिएगा कि जब उनका समय समान दिया गया होता है, जब आपके क्वेश्चन में ये बोला गया होता है कि दोनों 9 बजे निकली हैं, तो आपके लिए सवाल को बनाना बड़ा आसान हो जाता है। लेकिन अगर आपको ऐसा दे दे, एक का टाइम आपको 9 बजे दे दे, दूसरे का टाइम आपको 2 बजे दे दे, तो उस केस में आप सवाल को कैसे बनाएँगे जब आपका समय ही अलग-अलग दे दिया जा रहा है, एक को 9 बजे छोड़ा जा रहा है, दूसरे को 2 बजे, तो आप ऐसे सवालों को हमेशा ध्यान रखेंगे। आप बोलेंगे कि सर काम करो, बाद वाले समय को हमेशा लेते हैं, बाद वाले समय को, यानी आप 2 बजे को काउंट करोगे। कितने बजे को काउंट करोगे? 2 बजे को काउंट करोगे और बोलोगे कि जब 2 बज रहा था, जब 2 बज रहा था तो अगर ये ट्रेन ए है और ये ट्रेन बी है, तो जब 2 बज रहा था तो ट्रेन ए कहाँ पर थी? आपको ये पता करना है कि जब 2 बज रहा था तो ट्रेन ए कहाँ पर थी। तो आप बोलेंगे कि सर 9 बजे यहाँ है, 10 बजे कहीं पर होगी, 11 बजे, 12 बजे, मान लो सर 2 बजे ट्रेन ए यहाँ पर होगी, ये 2 बज रहा है और ट्रेन ए यहाँ पर है, तो भाई यहाँ से लेकर यहाँ तक जो दूरी आई वो कितनी आई? तो खुद सोचो, 9 बजे से 2 बजे कितने घंटे होते हैं? 5 घंटे होते हैं। कितने घंटे होते हैं? 5 घंटे। मेरी बात को समझना, अगर ट्रेन ए दिल्ली में 9 बजे है तो 2 बजे वो कहाँ पर होगी? मतलब उसने कितनी यात्रा की? 5 घंटे। एक घंटे में वो 25 किलोमीटर भागती है, तो 5 घंटे में वो कितना भागी होगी? तो बोलोगे सर 5 घंटे में वो 125 किलोमीटर भागी होगी। सिंपल सा तो बात हो गया ना यार। कोई ट्रेन 25 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से भागती है, एक घंटे में वो 25 की दूरी तय करेगी, दो घंटे में 50 की दूरी तय करेगी, तीन में 75। तो मैंने कहा ये पाँच घंटे में उसने कितने की दूरी तय की होगी? तो बोलोगे सर 125 किलोमीटर। कितने की दूरी? 125 किलोमीटर। अब भाई ये सवाल क्या आपका चोर पुलिस का कंसेप्ट बन गया कि नहीं बन गया? एकदम डिट्टो। अब देखो चोर पुलिस का कंसेप्ट कैसे बना। अब आपका सवाल कुछ ऐसा हो गया कि अब आपके घड़ी में बज रहा है दो, ठीक है, आपका चोर यहाँ से भाग रहा है, पुलिस यहाँ से भाग रही है। चोर और पुलिस के बीच में अंतर कितने का हो गया? तो 125 किलोमीटर दिख रहा है। चोर और पुलिस के बीच में अंतर कितने का? 125 का। चोर भाग रहा है यानी ट्रेन ए भाग रहा है 25 किलोमीटर की रफ्तार से, ठीक है, पुलिस भाग रही है कितने के रफ्तार से? यानी ट्रेन बी 35 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से। तो दो सवाल मैंने पूछा था ना कि कितने समय के बाद मिलेंगे, पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन कि यहाँ पर जो है पुलिस को कितना distance distance travel by police यानी distance travel by train B पूछा जाएगा। और तीसरा डिस्टेंस ट्रेवल बाई ए पूछा जाएगा। और चौथा कि इनके बीच की जो ये दूरी है ये कितनी होगी, तो इनके बीच की दूरी बराबर ये वाली दूरी, बराबर ये वाली दूरी यानी बी के द्वारा तय की गई दूरी। ये सवाल चोर पुलिस वाला बन गया। बोलो चोर पुलिस वाला बन गया कि नहीं बन गया? कि जब बोला जाता है इनके बीच की दूरी यानी पुलिस के द्वारा तय की गई दूरी बताना होता है, तो चोर पुलिस वाला कब बना? जब हमें यह पता होगा कि ये दोनों एक ही समय पर चल रहे हैं। ऐसा नहीं चोर नौ बजे से भागना शुरू करे और पुलिस बारह बजे से भागना शुरू करे। जब भी ऐसा होगा कि चोर अलग समय से भाग रहा है, पुलिस अलग समय से भाग रही है, तो उस केस में हमें इनके समय को बराबर करना होगा। अगर दो बजे यहां पर बी है तो ए को भी दो बजे कहीं ना कहीं पहुंचाओ और फिर उसके बाद काउंट करो। तो अब देखो यहां पर सबसे पहले अगर हम टाइम की बात करें, कल के दिन अगर मान लो बोले कि कितने बजे दोनों के दोनों ट्रेन मिले, तो टाइम के लिए बात करोगे तो टाइम बराबर ये डिस्टेंस कितने का है 125 का, और स्पीड लोगे तो कैसे 35 और 25 का डिफरेंस यानी 10 का, तो साढ़े बारह घंटे, साढ़े बारह घंटे के बाद ये लोग क्या मिलेंगे, मिल जाएंगे। अब खुद बताओ अगर ये साढ़े बारह घंटे की बात है, अभी घड़ में दो बज रहे हैं, दो बज रहे हैं घड़ी में, तो साढ़े बारह घंटे इसमें देखो अब टाइम में कितना जोड़ोगे, तो बोलोगे सर दो बजे में साढ़े बारह घंटे जोड़ेंगे। इस बात को ध्यान रखना, क्योंकि अब आप गाड़ी को दो बजे से चला रहे हो, दो बजे से ये भी और दो बजे से वो भी, दो में साढ़े बारह घंटे जोड़ लो, तो ये दो पीएम था ना, अगर ये दो पीएम था तो अगले दिन सुबह में दो बज के पंद्रह, दो बज के तीस मिनट सुबह में दो बज के तीस एएम पे ये लोग मिलेंगे। ये क्वेश्चन हो गया सिंपल। दूसरा क्वेश्चन आपसे बोलेगा कि भाई यहां पर यह बताओ कि जो ट्रेन बी है उसने दूरी कितनी तय की है। जितनी ट्रेन बी ने दूरी तय की होगी उतने ही समय में, जितनी ट्रेन बी ने दूरी तय की होगी, जितनी ट्रेन बी ने दूरी तय की होगी उतना ही जो होगा इनके बीच का दूरी होगा, या उतना ही किलोमीटर दूर दिल्ली से ये पकड़े जाएंगे। तो ट्रेन बी ने दूरी जो तय की वो कितना तय की, तो बोलोगे सर ट्रेन बी का डिस्टेंस और ट्रेन ए का डिस्टेंस बराबर होगा। बराबर होगा किस रेशियो में, तो इनके स्पीड के रेशियो में, यानी सात अनुपात पांच। इनका स्पीड का रेशियो क्या है, तो सात अनुपात पांच है सर। कितना है, सात अनुपात पांच है। ये दो यूनिट का मान सवाल में कितना दे रखा है बताएंगे, तो बोलेंगे सर दो यूनिट का मान 125 किलोमीटर दे रखा है। दो यूनिट का मान कितना दे रखा है, तो 125 किलोमीटर दे रखा है। ठीक, अगर दो यूनिट का मान 125 किलोमीटर दे रखा है तो सात का मान कितना होगा, तो आप बोलोगे सर ये जो 125 है ये दो का मान है, मुझे सात का मान पता करना है, तो कैलकुलेट कर लो यहां से, दो छक बारह, साढ़े बासठ, साढ़े बासठ को सात के साथ गुना करोगे, सात पचे पैंतीस, सात दूनी चौदह, और तीन सत्रह का सात हाथ में एक, सात छक बयालीस, चार सौ सैंतीस दशमलव पाँच किलोमीटर जो होगा वो आपका आंसर हो जाएगा। फिर से बताते हैं, देखो कि हमने जो है इनको क्या किया, एक ही समय पर दौड़ा दिया कि एक ही समय पर अगर तुम होते तो तुम कहाँ पर होते। तो दो बजे ट्रेन बी यहाँ पर है, ठीक है, दो बजे ट्रेन बी यहाँ पर है और दो बजे ट्रेन ए यहाँ पर है। ट्रेन ए यहाँ से 25 से भागेगी, बी वहाँ से 35 से भागेगी, ठीक है। तो यहाँ पर टाइम हमसे नहीं पूछा गया, बट फिर भी हमने एक्स्ट्रा बता दिया, क्योंकि मेरी आदत हमेशा से रही है कि आपको उस सवाल से रिलेटेड हर फैक्ट के बारे में बताना जरूरी तो नहीं है कि अगर पेपर में डिस्टेंस पूछा गया था तो अगली बार भी डिस्टेंस ही पूछा जाएगा। हो सकता है कि कितने बजे वो मिले ये पूछ लिया जाए, ठीक है। तो टाइम को निकालने के लिए क्या करेंगे, ये दूरी है और बट्टे में ये डिस्टेंस साढ़े बारह घंटे, यानी दो बजे में साढ़े बारह जोड़ लो, दो तीस में मिल जाएँगे। ये तो हमारा टाइम हो गया। दूसरा इनके बीच का डिस्टेंस, तो डिस्टेंस का रेशियो वही होता है जो स्पीड का रेशियो होता है, यानी सात अनुपात पाँच। तो ये कितने का मान है, दो का मान है। अगर ये एक सौ पच्चीस दो का मान है तो ये जो पूरी लंबाई है कितने की है, सात की है, सात का निकालेंगे तो पूरे ट्रैक का आंसर आ जाएगा, ठीक है। हमेशा हमेशा टाइम को सेम करेंगे। इसी कंसेप्ट पर कल चार पाँच सवाल और करवाऊँगा मैं, ताकि एकदम आपका इतना पक्का, इतना पक्का, इतना पक्का ये हो जाए कि बस आपका दिल गार्डन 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 हो जाए। अब ये सब सवाल देखो तो ये सब सवाल शीट में नहीं दिया गया है, कहीं पर भी दिया गया था शीट में नहीं दिया गया था, लेकिन ये सभी सवाल मैंने आपको एक्स्ट्रा करवाया। क्यों? ताकि आपके कंसेप्ट और ज्यादा बिल्ड हो, और जब ये सब सवाल बना लेंगे तो शीट के सवाल आपके सामने जो है वो एकदम बउआ लगेगा, ठीक है। तो कंसेप्ट होता है कि कंसेप्ट बनाना होता है, कंसेप्ट जितना बेहतर आप बनाएँगे उतने बेहतरीन तरीके से आप एग्जाम में हिटअप करेंगे, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखिए, बढ़िया तरीके से प्रैक्टिस करिए। कल और प्यारे प्यारे क्वेश्चंस जो है हम करेंगे तो देखिएगा फिर मजा कितना आएगा, ठीक है। चलिए ऑल the best, खुश रहिए, मस्त रहिए, अपने यार दोस्त प्यार रिश्तेदार को सभी को बताइए चैंपियंस बैच के बारे में, शेरशाह बैच के बारे में, ताकि वो भी एनरोल करना चाहें तो वो भी एनरोल कर सकेंगे, ठीक है।